HCHTTISGARH में समर्थन मूल्य पर धान खरीदी एक नवंबर से शुरू होगी। मुख्यमंत्री भूपेश बघेल ने ट्वीट कर ये जानकारी दी। उन्होंने कहा कि धान खरीदी के लिए तैयारियाँ शुरू कर दी गई हैं। धान खरीदी के दौरान किसानों को किसी तरह की दिक्कत न हो, इसके लिए अधिकारियों को निर्देश दे दिए गए हैं। कांग्रेस सरकार के कार्यकाल में ऐसा पहली बार होगा जब धान की खरीदी नवंबर में शुरू होगी। देर तक बरसात और पछेती प्रजाति के धान आने के इंतजार में सरकार हर साल एक दिसंबर से ही धान की खरीदी शुरू करती रही है। हालाँकि किसान हर बार इसको नवंबर में ही शुरू करने की मांग उठाते रहे हैं। इस बारे में कृषि मंत्री रविंद्र चौबे ने कहा कि राज्य में पिछले साल रिकॉर्ड धान खरीदी की गई थी। 21 लाख सतहत्तर हजार से अधिक किसानों ने अंठानवे लाख मीट्रिक टन धान बेचा था। इसके लिए उन्हें बीस हजार करोड़ रुपए का भुगतान किया गया था। सरकार ने इस साल 110 लाख मीट्रिक टन धान खरीदने का लक्ष्य तय किया है। गौरतलब है कि भारतीय जनता पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष अरुण साव ने मुख्यमंत्री भूपेश बघेल को पत्र लिखकर एक नवंबर से धान खरीदी शुरू कराने की मांग की थी। उन्होंने अपने पत्र में लिखा कि HCHTTISGARH में इस साल 15 अक्टूबर तक लगभग सभी क्षेत्रों में धान कटकर तैयार हो जाएगी। किसान बमुश्किल एक पखवाड़े तक रुक सकते हैं, इसलिए एक नवंबर से समर्थन मूल्य पर धान खरीदी शुरू की जानी चाहिए।